रैपुर स्मार्ट सिटी लिमिटेट द्वारा वड़र टेरेसा वाट के अंतर गत मौजूद शाम नगर वजल भिहार कॉलिनी छेतर को जल भराओ से निजात दिलाने डेनेट सिस्टम तयार किया जाएगा महापरजास रेपर और पाशात अजीत कुकरेजा की इस पहल से सैक्रो परिवारों को राहत मिलेगी रैपर स्मार्ट सिटी लिमिटेट के एमडी शौरप कुमार के अनुसार या डेनेस सिस्टम लगबग 1.8 किलो मीटर में बनेगा इसमें कई चोटी चोटी नालिया एक 300 मीटर के लंबे नाले से जुड़कर आनन नगर चौक से गुजरने वाले मुख्य नाले में जाकर मिलेंगी रैपर स्मार्ट सिटी लिमिटेट के महा प्रबंधक टकनीकी एसके सुन्दुरानी ने बताया कि शाम नगर वजल बिहार कॉलनी में पानी की इस निकासी विवस्था से लगभग 75 एकर छेतर में जमा होने वाले बारिश के पानी के ठहराओ को बहाओ में परिवर्तिकल जर भराओ की स्थिती को समाप्त किया जाएगा सुन्दुरानी ने बताया कि ये ड्रेनेस सिस्टम 2.53 कड़ोर रुपे की लागत से अगामी 6 माह में तयार होगा इसके लिए निवीदा प्रक्रिया जारी है जल्द ही कार अजन्सी चैनित कर कार प्रारम भी किया जाएगा रैपूर का अग मदर टेरसा वार्ड है जहां पर काफी लंबे समय से वाटर लॉगिंग की समस्या आ रही थी इसको देखते हुए रैपर स्मार्ट सिटी ने एक प्लान तयार किया है जिसमें जो छोटी-छोटी नालिया है और यह करीब 1.8 km का पैच है यहां पर जो नाले गुजर रहे हैं तो यह सब को प्रापर क्लियर करते हुए एक डिनिस सिस्टम तयार किया जाए और उस डिनिस प्राव कि स्थिति बन रही है वो दूरों के साथ चितरा पटेल की रिपोर्ट